हेलो फ्रेंड्स वैलकम टो माई चैनल आज अब माप को यह प्यारा सा डिजाइन बताने वाले हैं यह थिरेडी निटिंग डिजाइन है और यह बनाने में बहुत असान है चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं हमने आपको समझाने के लिए इसमें सिफ 20 पंदे डाले हैं और यह देखने में डिजाइन बहुत प्यारा लगता और बहुत ही असान है सबसे पहली लाइन प्रेंड्स एक बिना बुने उतार के पूरी लाइन आप सीधी बुन लीजिए हमारी कंप्लेट हो गई है पूरी सीधी बुन लीथी अब दूसरी लाइन पूरी रैंड्स उल्टे बुन लेजिए यह हमारी थर्ड लाइन है एक बिना बुने और यह दिखे जो फली चल लेए इससे छोड़के इसके बीच में जो है यह जाली यहां से हम इक पंदा उठाएंगे इस तरह और इसको इस तरह इस लाइपे चड़ा देंगे और इन दो पंदो को एक साथ और रख लेगे पिर प्रेंट के अंदर से स्लाइड आलेंगे दूसरे फंदे की पीचे से फंदा निकाली इस तरह आज़ेंगे अई इससे नहीं रखेंगे बलके ऐसे रखेंगे और इस दोनों पंदों को इस तरह इस वाली पे चढ़ा लेंगे यह देखिए यह से स्था से निकाला। और इस स्त तरह से रखा. और इं-दोनों फंदो को इस स्लाये पर ले लेगे। यह देखिए यह जो हमारा पुन्यवा है मैं बल्क जो भीछ में जाली आ रही दिख रही आपको. इससलाइ के अंदर इसमें डालनी है zlika और इसके अंदर से इस तरह से और इसको इस तरह से लेना है और इस तरह से रखना है और इन दोनों फंदों को इस वाले स्लाइपे लेना है इस तरह से यह लाइन हम पूरी कम्प्लीट करेंगे यह देखे बस फ्रेंट्स यही लाइन है जो मेन है बाकी तो सारी लाइने बहु तास है कि हमने जो जाली है में डाली है मंदर से इस तरह इनकाली निर सभानभाई और इसको इस तरह से डाली कि इस तरह कहूं कराओ डाली है और इसके इस तरह से ले लिजिए देखिए इसके अंदर डालेंगे एक फंदा निकालेंगे इस तरह और ये इस तरह कर देखिए इसमें डाला और इस तरह से इस पंदी को ऐसे रखा रिंदोन पंदों को इसमें चड़ा लिया इसमें डाला इसमें डाला कि देखें लास्ट का फंदा उल्टा भुन्य हमारी तीसरी लाइन कंप्लीट हो गई देखें अब फ्रेंड्स एक बीना भुने उतारेंगे देखें यह दो फंदे जो बन गए थे इन दोनों फंदों को इस तरह से सीधा बुन देंगे दोनों फंदों को सीधा बुन देजे पूरी लाइन सीधी बुनेंगे हर वादा बुने के को का वादी पर दोनों मत देखेंगे दोनों मत दोनों इस प्रेंगे वा दो हां प्रिटों को सीधा है घटारेंगे कि इस तरह से बनता जा रहा है कि इस तरह से बनता जा रहा है कि इस तरह से बनता जा रहा है अब हम चौथे पूरी लाइन चार लाइने कंप्लीट हो गई अब हम पाच्वे लाइन पूरी इस तरह से सीधी बुन देंगे कि इस शटी लाइन पूरी उल्टी बुन लीजिए कि इस तरह से हमारा डिजाइन बन गया अब आप इसके उपर बुनेंगी साथ वी लाइन वो फ्रेंट जो हमने तीसरी लाइन बुनी थी ना एक बिना बुने फिर इसके बीच में से तरह से हां ने निकाला था इस तरह से बस ये फिर आपने इसमें ले लिया था ये लाइन पूरी अब इस पर चलेंगी फिर उसके बाद एक सीधी फिर एक उल्टी पस यही ती चार लाइने आपको दोरानी है और अगर आप चितना बड़ा डिजाइन बनाना चाते हैं अपना बड़ा अपना झाला चार बड़ा इसमें अपना बना बड़ास ऊज कर राइने वांब कर दो मकर को दो चाहा ओ।